नमस्ते दोस्तों आप सब का हर दीख स्वागत है आपकी यूट्यूब चनल ग्रिन टिप्स और आडवाइस चनल पर फिरन्स आसके इस वीडियो में यह पार्ट टू वीडियो है पार्ट वान में मैंने टूटेल आठ स्टॉक के बार में चर्चा करूंगा जो स्टॉक मेरे स सब्सक्राइब करना चाहते है तो डिस्क्रिप्शन में देएगे लिंक पर क्लिक करके आप डिमाट अपन कर सकते है वाइदा क्या होगा फ्लेट ब्लोकर 20 रूपीज अधिक जानकरेगे लिए मुझे कॉंटाक्ट कर सकते है तो चलिए हम बात कर लेते पहले हम बात करेंग दो रेजिस्टंस लेवल को पॉजिटीव ब्रेक आउट किया 105 इनकर आप जा सकते हैं तो कि दो आप अंदाज आज लागा सकते हों क्युकि कि बागी सारे इंडिगेटर जो है ऑवार ओल बाइंग पोजिशन पर है सिर्फ आरे साइए का जो लेवल वो कुछ हद तक अवार बॉट जुन पर है यानि गिर सकते लेकिन जिस रेशियों पर है और भी उपर जा सकते हैं प्राइज एक्षन अगर हम देखे तो तो चलो उस करते हैं 200 के नीचे तो हमें लेवल मिलेंगे 195 का लेवल मिल सकता है नेक्स्ट हम बात करेंगे बीएमल बीएमल का जो कंडिशन है अभी देखिए बीएमल 822 पे क्लोज हुआ है और अब यह जिस कंडिशन में हम एक अच्छी बाइंग पोजिशन बना सकते हैं क्यूंकि इस लेवल पर है इस लेवल पर हम उसको बाई कर सकते हैं और दो तीन दिन या फिर पास दिन या फिर देस दिन के लिए होल्ड रख सकते हैं लेकिन फिल हल हम बात करेंगे इंटाडे के लिए तो इंटाडे में अभी जिस कंडिशन में है 830 की लेवल को अगर यह ब्रेक अब यह डाउन ट्रेंड में है और 150 देस के क्लोजिंग प्रैस को ब्रेक डाउन क्या है उसके साथ फ्रेंड्स पीबूट लेवल को भी ब्रेक डाउन क्या है और उसमें काफी एक ग्रावट आई है तो देखिए आरसे का जो लेवल है वो अभी अबर सोल पे है उस जगह से उपर की तरफ जा सकते हैं और स्टोकास्टिक का जो ट्रेंड है वो भी पॉजिटिव लाइन नेगरिव लाइन को बेक आउट करने की एक एक कोशिश जा रही है और बाकी MECD के बार में बात करें तो MECD आवे फिलहल जरो लाइन के उपर ट्रेट कर रहे हैं तो फिलहल आ 295 एंड 290 का नेक्स्ट हम बारत करेंगे टाटा स्टेल टाटा स्टेल देखिए टाटा स्टेल जो एकी टेडिंग रेंज पर टेट किया और आभी ना बाइंग पे है ना सेलिंग पे हैं यह मिडियंग पोजिशन पे हैं फिलिडेस के क्लोजिंग प्राइस के ऊपर ज़रूत नहीं है अगर थुरी से आप दिमाग लागेंगे तो आसान है बस लेवल निकालना आप लोगों को आना चाहिए और लेवल निकालने के लिए फ्रेंट्स ट्रेंड लाइन ड्रॉं करना आप लोगों को सिखना पड़ेगा एक स्टॉक में आप बहुत तरीकी के ट लेवल होता है एक लेवल ब्रेक आउट करते हूं चलांग बारेंगे एक लाइन अगर बेकडाउन करते हैं तो निचे गिराव अटाएंगे तो यह ट्रेंड लाइन के से ड्रॉक करते हैं बहुत सीखिए पिछले वीडियो में मैंने पहले पहले जब आप लोगों के सब्स स्री तरीके से लेवल निकालते हूं तो फ्रेंड्स फिला लेवल के बात कर रहते हैं जैसे यह फाइवांड़ एटीफाइफ को उपर सस्टेंस करेंगे आप लोगों को 600 का लेवल देखने को मिल सकते हैं और अगर यह 570 की नीचे सस्टेंस करते हैं एराउंड 568 तो नीच प्रोकास्टे के रहे के उपर की तरव है और मसरी लाइन में लाइन के नीचे हैं लेकिन अभी जिरो लाइन के ऊपर है तो चलिए टेक मेंद्र के बार में बात कर लेते इससे पहले इंट्रडे फ्री लाप्टिप्स के से प्राप्ट करते हैं उस बरह में चर्चा कर लेते हैं तो फ्रेंट्स वीडियो के डिस्क्रिक्ष्ट में आप लोग के क्लिंग मिलेगा अंजन टेक्रिजाइज.com उस लिंपे क्लिक करके आप लोग इस वैफ साइट को विजिट कर सकते हैं या पर आप लोग को इंट्रेट लाइप टीप्स मिल जाएंगे जैसे के कावी सारी आपर जान करें मिलेंगे वांडे बीफुर कॉल उसके बाद आपार बॉलिंजर पैंड क्रोस ओवर स्टॉक्स मुविंग आवरस 5-10-day 200 डेस ब्रेक आउट स्टॉक्स ब्रेकडाउन स्टॉक्स तो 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 फो टो ब्रेक आउट स्टॉक्स और भी कावी सारी आप आपडेट आप लोग मिलेंगे तो इस ब्रेक मेंद्र का लेवल देख लेते टैक मेंद्र जो है लास ताइम में देर दो गुंटा तक एक टेडिंग रेंड पर टेड किया ना उपर ना नीचे काफी दुविदा में थे और एक support level के पास आके जो trade कर रहा था तो आगले दिन इसमें कुछ भी हो सकता है फिलाल RSI का trend जो है उपर की तरफ है और और स्टोकस्टिक और पॉजिट्वी ब्लाइंड नेगरिव ब्लाइंड का उपर है और अल्रेड बाइंग सिगनल दे चुके हैं मसडी इनियर्शियल बाइंग सिगनल दे चुके हर तरीकी से बाइंग सिगनल आगर यह support level के उपर सस्टेंज करते तो उबर के तरफ अबवस 660 और जैसे 660 को पर सास्टेंज करते हैं आपको 11 मिलेंगे 670 नेक्स्ट हम बात करेंगे मादार सुमी इसे पहले और एक जनकरी आगर आप लोग पेट सर्वेस लेना चाते हैं तो मुझे आप लेकिन अभी फिललन पिप्रेस क्लोजिंग प्राइस के नश्धिगी प्राइस के निचे क्लोज हुआ है तो 304.75 पे क्लोज हुआ है अरसाई का रेंज भी 44 पे हैं अभी आँ आपर की तरफ जा सकते हैं पनीची कि तरफ लेकिन स्टॉकास्टिक जो है बाइंग सिगनल है लेकिन 0 लाइन पर ही जिरो के नीचे जैसे जिरो को एक तो है पहले इनिश्यल भायंग सिगनल दे चुक एजिसा Lean को बेक आउट करेंगे और साथ ही स्ट्रीट फूर फोफ पर है एक उचाल आएंगे उसमें तो छिल इसमें उसका लेवल लेवेल देख लेते हैं 304.75 पे जैसे यह 309 के उपर सस्टेंज करते हैं 309 क्योंकि यह 155 डेस क्लोजिंग प्राइस का लेवेल है जैसे 309 के उपर सस्टेंज करते हैं हमें लेवेल मिलेंगे 313 और 320 और जैसे यह 300 के निचे सस्टेंज करते हैं तो हमें लेवेल मिलेंगे 290 285 तो फ्रेंड्स आसके लिए इतने से आम आशाय प्लोग को जनकर प्राप्त हो चुके हैं वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक्स पर वाचिंग जाहिंद